तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम ये जानने वाले हैं कि ये chipkali Ko Marne Se Sawab Milta Hai Ya Nahi। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम Mufti Akmal Sahab जो ये है इनका वीडियो क्लिप देखने वाले हैं और इन्होंने बताया है वो वीडियो क्लिप में chipkali Ko Marne Se Sawab Milta Hai Ya Nahi मिलता है। तो आइए हम इनकी पहले वो वीडियो क्लिप देख लेते हैं। तो ये रही वो वीडियो क्लिप, सुनिए।
भाई ने फरमाया, सुना है कि chipkali को मारने पे बड़ा सवाब है, खुसूसन मुहर्रम में। तो मुहर्रम की तो खैर कोई तखसीस नहीं है, जिसने कहा ये गलत कहा। बाकी ये ज़रूर है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गिरगिट के बारे में इरशाद फरमाया कि जो इसको एक वार में मारेगा अल्लाह तबारक व तआला उसको सौ नेकियां अता फरमाएगा, जो इससे ज़्यादा में मारेगा उतना ही सवाब कम होता जाएगा। और इसकी वजह ये बयान फरमाई कि जब अल्लाह तबारक व तआला, जब namrud hazrat Ibrahim अलैहिस्सलाम को आग में फेंकने का इरादा कर रहा था तो उस वक्त ये गिरगिट था, इसने आग के करीब जाके फूंके मारी थी, उस आग को बढ़ाने की कोशिश की थी। गोया कि इस जानवर की फितरत में दुश्मनी इंसान रखी गई है, ये नुकसान का बायस बनता है। उसी पर क़यास chipkali का भी है कि chipkali भी चूँकि उसी की नस्ल से है इसलिए इसको भी मारना बाइस सवाब है। तो ये क़यासन सवाब साबित नहीं हो रहा, बल्कि फ़ुक़हा ने वाज़ेह तौर पे लिखा है कि ये जो सरकार का कौल है ये chipkali को भी शामिल है, बराह रास्त शामिल है। हम अपने क़यास से किसी एक चीज़ का सवाब दूसरे के लिए साबित नहीं कर सकते हैं, लिहाजा chipkali को मारने पर भी इंशाअल्लाह सवाब मिलेगा। एक बार में मारेंगे सौ नेकियां हैं, उससे कम में मारेंगे तो उतना ही, यानी उससे ज़्यादा दरबों में मारेंगे तो उतने सवाब में कमी होती चली जाएगी। लेकिन मुहर्रम की जिसने तखसीस की वो बेजा है।
तो दोस्तों, जैसा कि आपने सुना, Mufti Akmal Sahab ने कहा है कि chipkali को मारने पे सवाब है, एक बार मारने में सौ नेकियां है और जितने कम वार करेंगे उतने कम नेकियां होंगे। तो दोस्तों, मालूम हुआ कि chipkali को मारने पे नेकियां हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होंगी तो ये वीडियो को शेयर ज़रूर करना कि दूसरे लोगों को भी मालूम हो जाए कि chipkali को मारने पे सवाब है या नहीं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।